नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel and Facebook page पर। आज हम लोग इस YouTube channel and Facebook page के माध्यम से इस वीडियो में जानेंगे levomac 500 tablet के बारे में, इसका उपयोग, कीमत, खुराक, साइड इफेक्ट, टोटल जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। levomac 500 यहाँ पे देख सकते हैं levofloxacin tablet आता है, आईपी फॉर्म में आता है। तो यहाँ पे इसका उत्पादन देखेंगे तो उत्पादन में मे मैकडॉल्स फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड प्राइवेट लिमिटेड ये कंपनी बनाती है। सामग्री साल्ट यानी कंपोजिशन देखेंगे तो levofloxacin इसमें 500 हंड्रेड कंपोजिशन में रहता है। और इसका कीमत की बात करेंगे तो कीमत नाइन्टी रुपीज़ एक पत्ते यानी टेन टेबलेट का कीमत देखने को मिलता है। अगर इसका उपयोग की बात करें तो यूरिन इन्फेक्शन में इसका उपयोग करते हैं, जिसको मूत्रमार्ग संक्रमण भी बोलते हैं। और मूत्रमार्ग संक्रमण से रिलेटेड यहाँ पे जानकारी है, जो मूत्रमार्ग संक्रमण होता है यानी जो पेशाब में संक्रमण होता है, पेशाब में इन्फेक्शन जिसको बोलते हैं, उसको सूक्ष्म जीव के द्वारा होता है, जिसको माइक्रोस्कोप से बिना नहीं देख सकते, यानी माइक्रोस्कोप के बिना नहीं देखा जा सकता, उससे होने वाला संक्रमण होता है। और अधिकांश यूटीआई बैक्टीरिया के कारण होते हैं, जिसको यूटीआई भी बोलते हैं, पेशाब में संक्रमण को। लेकिन कभी-कभी यह फंगल और वायरस के द्वारा भी फैलता है, यानी फंगल और वायरस दोनों के द्वारा पेशाब में इन्फेक्शन फैलता है। और पेशाब में इन्फेक्शन फैलने से उसका वहाँ पे जलन टाइप पे होता है पेशाब में इन्फेक्शन होने से, और इस तरह से कुछ भी होता है तो वहाँ पे इसका उपयोग करते हैं, जलन वगैरह होता है उसमें। और प्रोस्टेट मेल में प्रोस्टेट वगैरह बढ़ता है उसमें इसका उपयोग करते हैं। प्रोस्टाइटिस में इसका सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं levofloxacin 500 का। यहाँ पे प्रोस्टेट का देखेंगे तो प्रोस्टेट की सूजन प्रोस्टा प्रोस्टाइटिस कहा जाता है। और प्रोस्टेट एक ग्रंथि है जो कि पुरुषों मूत्र पुरुष में मूत्राशय के नीचे होता है, यानी जो पुरुष के जो पेशाब करने के जो रास्ते होते हैं उसके नीचे होता है। यह दिखने में अखरोट की तरह होता है, लेकिन प्रोस्टेट ग्रंथि वीर्य के उत्पादन करता है, यानी जो प्रोस्टेट ग्रंथि है वो वीर्य बनाता है, स्पर्म को बनाता है, जो शुक्राणु को पोषण और उसका परिवहन करता है, यानी उसका पोषण भी देता है शुक्राणु को, और जो स्पर्म का उसका भोजन भी देता है और उसका परिवहन करता है, यानी आगे बढ़ाने का भी काम करता है। ये लगभग पीछे साइड में होता है, स्पर्म बनाने के जो टेस्टिस हो, होता है उसके जस्ट ऊपर में होता है। निमोनिया में इसका उपयोग करते हैं। ये एक एंटीबायोटिक है, जो levofloxacin जो tablet है ये एक एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। ये एक एंटीबायोटिक है जो सबसे ज़्यादा इस सब बीमारियों में इसका उपयोग करते हैं, तो उसमें निमोनिया में भी इसका उपयोग करते हैं। निमोनिया में क्या होता है कि यह संक्रमण होता है एक निमोनिया, जो कि एक या दोनों फेफड़ों की आयु के थैली यानी द्रव और मवाद से भरकर सूजा देता है, और जिससे बलगम या मवाद वाली खांसी, बुखार, ठंड लगना और सांस लेने की तकलीफ हो सकती है। तो इसमें क्या होता है कि फेफड़े में संक्रमण होता है, फेफड़े में मवाद या बुखार, मवाद के कारण बुखार लग जाता है या सूजन बढ़ जाता है, फेफड़ों में सांस लेने में तकलीफें होती हैं, उसमें इसका उपयोग करते हैं।
और इसका बात करें उपयोग की तो साइनोसाइटिस में इसका उपयोग करते हैं। साइनोसाइटिस नाक से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, जो कि खांसी सर्दी टाइप पे होता है, उसमें इसका उपयोग करते हैं। स्किन इन्फेक्शन में इसका उपयोग करते हैं, जो किसी तरह के स्किन पर फंगल या वायरस इन्फेक्शन होता है, उसमें इसका उपयोग करते हैं एंटीबायोटिक के तौर पर। और इसका उपयोग की बात करें तो ब्रोंकाइटिस में इसका उपयोग करते हैं, जिसे श्वसनी शोध भी बोलते हैं। जो ब्रोंकाइटिस में देखेंगे तो यह एक उन दस पर परिस्थितियों में से एक होता है जिसके लिए लोग चिकित्सा चिकित्सा लेते हैं, यानी डॉक्टर की सलाह लेते हैं। ब्रोंकाइटिस में श्वास नली जो होता है उसमें मुंह और नाक फेफड़ों के बीच के हवा के मार्ग सूज जाता है, यानी जो हवा लेते हैं मुंह से उसमें दिक्कत होने लगता है। और विशेष रूप से ब्रोंकाइटिस में ब्रोंचियल ट्यूबस की लाइनिंग की सूजन हो जाती है और ब्रोंकाइटिस में पीड़ित लोगों को फेफड़ों में हवा और ऑक्सीजन लेने की क्षमता कम हो जाती है, यानी ब्रोंकाइटिस होने पर ऑक्सीजन और हवा लेने की क्षमता वहाँ पे कम हो जाती है, यानी जो हवा और ऑक्सीजन लेने के जो रास्ता होते हैं वहाँ पे देखेंगे तो ये सूज जाता है या फिर इन्फेक्शन हो जाता है, तो इसमें ये हवा लेने की क्षमता को कम कर देता है या फिर इसको बंद करने लगता है, तो वहाँ पे प्रॉब्लम ज़्यादा होने लगती है। फ्लेग में इसका उपयोग करते हैं। फ्लेग क्या होता है तो फ्लेग एक प्रकार का इन्फेक्शन है जो एर्सिनिया पेसिस एर्सिनिया पेसिस नामक बैक्टीरिया के कारण होता है। यह बैक्टीरिया मुख्य रूप से चूहों में पाया जाता है ज़्यादातर, और उन पिस्सुओं में पाया जाता है जो चूहों को काटते हैं, और चूहों चूहों व उन पिस्सू से मनुष्य और अन्य जानवरों के फ्लेग रोग फैल जाता है, यानी चूहों से ये फैलता है और मनुष्य तक भी ये आता है फ्लेग रोग। उसमें क्या होता है कि बालें वगैरह ज़्यादा झड़ने लगते हैं फ्लेग रोग में। कर्नियल अल्सर में इसका उपयोग करते हैं। कर्नियल अल्सर क्या होता है तो आँख के सामने वाले हिस्से में ऊतक की एक परत को कर्निया बोलते हैं, कर्निया कहा जाता है, जो नेत्र पटल होता है उसे कर्निया बोलते हैं। कर्निया की मदद से ही आँख के अंदर रोशनी जा पाती है और आँख के निकालने वाली आंसू कर्निया को बैक्टीरिया, वायरस और फंग फंगी से बचाती है, यानी जब आंसू निकलता है उससे भी कई तरह के फ़ायदे होते हैं, जिसमें बैक्टीरिया, वायरस और फंगस टाइप पे निकल जाता है बाहर। यानी इस तरह से देखेंगे तो यहाँ पे होता है, ऊपरी वाला हिस्सा होता है। आँख आना में भी इसका उपयोग करते हैं। आँख आना यानी आँखों में कीचड़ आना, जिसको कंजंक्टिवाइटिस भी बोलते हैं इंग्लिश में। आँख आना जो कंजंक्टिवाइटिस, पिंक आई, नेत्र शोथ या नेत्र श्लेष्मशोथ भी बोलते हैं इसको। आँख के सफ़ेद भाग की बाहरी सतह और पलक के आंतरिक सतह के सूज सूजन हो जाता है, यानी आँख के बाहर और अंदर सूजन हो जाता है। इसमें आँख गुलाबी या लाल दिखाई दे, देते हैं और आँख में दर्द, जलन, खुरदरापन या खुजली भी हो सकती है। और प्रभावित आँख में ज़्यादातर आंसू आना या सुबह के समय आँख को खोलने में परेशानी भी हो सकती है। उस तरह से इसको बोलते हैं आँख आना, यानी आँखों में कीचड़ आना नॉर्मल भाषा में समझ सकते हैं। और डिटेल्स में यहाँ पे दिया गया है तो यहाँ पे आप डिटेल्स में पढ़ सकते हैं।
और इसका उपयोग की बात करें तो लाल बुखार में इसका उपयोग करते हैं, जिसको स्कोलरेटरी फीवर भी बोलते हैं, उसमें इसका उपयोग करते हैं। और लाल फीवर के बारे में जानेंगे तो लाल बुखार एक तेज़ी से फैलने वाला संक्रमण होता है, जो स्ट्रेप गला से ग्रस्त मरीजों में से कुछ को यह रोग होता है। और लाल बुखार से लगभग पूरे शरीर पर लाल रंग चकत्ते हो जाते हैं और लाल बुखार आमतौर पर तेज बुखार और गले में दर्द के साथ शुरू होता है। लाल बुखार बच्चों में ज़्यादातर होता है तो वहाँ पे देख सकते हैं उसमें भी इसका उपयोग करते हैं। किडनी में सूजन में इसका उपयोग करते हैं। बड़ों के लिए ये दवा है, छोटों के लिए, बच्चों के लिए नहीं है, जो तेरह साल के ऊपर है उसके लिए ये दवा होता है। और इसका किडनी में सूजन में इसका उपयोग की बात करें तो किडनी या गुर्दे में सूजन आना एक मेडिकल स्थिति होता है। इस रोग को अंग्रेजी में नेफ्राइटिस कहा जाता है। और शरीर में दो किडनी किडनियाँ होती है जो राजमा की आकृति जैसी होती है, यानी राजमा को देखे होंगे तो उस तरह से होता है। किडनी का आकृति बड़ा होता है, राजमा छोटा होता है, उससे बड़ा होता है और पीठ के निचले भाग में स्थित होती है, यानी पीठ के निचले भाग में दोनों तरफ से स्थित होती है। किडनी में नेफ्रॉन नामक फंक्शन द्वारा पानी, आयन और सूक्ष्म अणुओं को खून से अलग किया जाता है, यानी जो नेफ्रॉन होता है उससे अलग किया जाता है, वो मेडिकल भाषा में होता है और बायोलॉजी में उसको पढ़ने के लिए डिटेल्स में आता है। विषाक्त पदार्थ पदार्थ पदार्थों को शरीर से अलग किया जाता है और आवश्यक आयनों को खून में शामिल किया जाता है, यानी जो नेफ्रॉन होता है उसी को छांटता है कि कौन शरीर में रखना है और कब बाहर निकालना है, उससे रिलेटेड होता है। जो किडनी होता है, जो देखेंगे कि राजमा के आकार के ये किडनी होता है तो इसमें इस तरह से ये इन्फेक्टेड होता है, ये नॉर्मल किडनी होता है और ये इन्फ-, इन्फ्लामेशन किडनी होता है, उसमें इसका उपयोग करते हैं। इसमें देख सकते हैं कि इसमें सूजा हुआ आपको दिखाई दे सकता है। खुराक की बात करें तो 750 एम जी तक ले सकते हैं। अगर 500 एम जी ले रहे हैं तो एक बार लिया जाता है, या फिर 750 एम जी ले रहे हैं तो भी एक बार ले सकते हैं, कभी भी ले सकते हैं। पाँच दिन तक लगातार इसे लिया जाता है तो वहाँ पे ले सकते हैं। अगर दो से बारह वर्ष के बच्चों की बात करें तो उसमें लिया जाता है फोर एम जी पर के जी के हिसाब से दो बार दिया जाता है बच्चों में। तो वहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जितने के वेट के बच्चे होंगे दो से बारह वर्ष के बच्चों में, तो वहाँ पे दो हफ्तों तक दिया जा सकता है। अगर साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट गंभीर में साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, उसमें दस्त हो सकता है गंभीर साइड इफ़ेक्ट में, बुखार हो सकता है, पेट में दर्द, उलझन, सिर दर्द हो सकता है। मध्यम साइड इफ़ेक्ट में कब्ज हो सकता है और पेट में सूजन जैसे समस्या देखने को मिल सकता है। हल्का साइड इफ़ेक्ट में मिल सकता है मल्टी या उल्टी, अनिद्रा, चक्कर आना, उर्टिकाउरी और लाल चकत्ते हो सकते हैं। यानी इस तरह से कोई भी साइड इफ़ेक्ट तो उतना नहीं दिखता है इस दवा को लेने से, पर इसमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट की समस्या आपको दिखती है तो वहाँ पे अपने डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं तुरंत। और बात करें इस दवा का उपयोग की तो आप अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस दवा का उपयोग करेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर ये सूट करेगा और आप ज़्यादा जल्दी रिकवर होने में आपको मदद मिलेगा। और इसका बात करें चेतावनी की तो गर्भवती महिला में मध्यम असर पड़ता है तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार यहाँ पे इस वो उपयोग कर सकती हैं।
जो महिला बच्चों को दूध पिलाती है उसमें ये गंभीर असर पड़ता है तो वहाँ पे आप अपने डॉक्टर की सलाह ले सकती हैं। किडनी वाले पेशेंट में हल्का असर पड़ता है तो किडनी वाले पेशेंट में दिया भी जाता है तो वहाँ पे दे सकते हैं। और बात करें लीवर वाले पेशेंट जो लीवर का दवा खाते हैं उसमें ये सुरक्षित होता है, वो भी ले सकते हैं। हार्ट वाले पेशेंट में भी ये सुरक्षित होता है तो हार्ट वाले पेशेंट भी इस दवा को ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.